तो अभी हम यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, laws of reflection of light के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो लॉज होते हैं वो यहाँ पे दो हैं और इसको अब यहाँ पे डिस्क्राइब करेंगे एक डायग्राम के जरिए। तो यहाँ पे मैं एक डायग्राम बना लेता हूँ। तो डायग्राम के लिए सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक प्लेन मिरर चाहिए। तो प्लेन मिरर की यहाँ पे एक खासियत होती है, बनाते समय आपको हमेशा पीछे इसके नीचे लाइन सी बनानी होती है, क्योंकि लाइन जो होती है यहाँ पे कोटिंग को दर्शाती है। अगर यहाँ पे प्लेन मिरर में कोटिंग नहीं होगी तो ये हमारा ट्रांसपेरेंट ग्लास जैसा हो जाएगा, तो इसलिए हमें यहाँ पे पीछे इसके कोटिंग दिखानी होती है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो गया, प्लेन, ये हमारा हो गया यहाँ पे प्लेन मिरर। मैं इसको यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हमारे यहाँ पे क्या है, प्लेन मिरर है। और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एक सोर्स ऑफ लाइट है, मान लो यहाँ पे एक बल्ब है और यहाँ पे हमने इसको कवर कर रखा है, यहाँ पे छोटी सी यहाँ पे होल कर रखा है, इसको स्लिट बोल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ये हमारे यहाँ पे क्या है, सोर्स ऑफ लाइट है, या टॉर्च हो गया या कुछ बल्ब हो गया, इसलिए मैंने यहाँ पे सिंपल सोर्स लिख दिया। अब ये क्या होगा, ये यहाँ पे किसी एंगल से यहाँ पे क्या होगी, इंसिडेंट होगी, यहाँ पे पड़ेगी और फिर ये यहाँ पे ऐसे रिफ्लेक्ट हो जाएगी, जैसे कि हमने एक्टिविटी में पढ़ा था इससे पहले। और बीच में हमारा यहाँ पे क्या होता है, एक लाइन होती है, इसको यहाँ पे हम क्या बोलते हैं, नॉर्मल बोलते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या हो गया, नॉर्मल हो गया। और इसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, इसको यहाँ पे जो लाइट वहाँ पे मिरर पे पड़ती है उसको यहाँ पे बोलते हैं इंसिडेंट रे बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इंसिडेंट रे बोलते हैं। और इसका यहाँ पे जो एंगल होता है इसको एंगल आई बोलते हैं, इंसिडेंट एंगल हो गया एंगल आई। और ये यहाँ पे जो लाइट होती है रिफ्लेक्ट होती है, इसको यहाँ पे बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे। इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। और इसका यहाँ पे जो एंगल होता है वो यहाँ पे क्या होता है, एंगल आर होता है। और ये हमारे यहाँ पे क्या है, ये हमारे यहाँ पे है नॉर्मल। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो इंसिडेंट रे है, रिफ्लेक्टेड रे है और ये जो यहाँ पे नॉर्मल है, ये जितने भी यहाँ पे सेम प्लेन पे लाई कर रहे हैं, तो इसको हम यहाँ पे एक ऐसा समझ लेते हैं कि यहाँ पे मान लो एक नीचे पेपर है, ये हमारा क्या है, नीचे एक पेपर है और मैंने यहाँ पे साइड में एक मिरर स्ट्रिप लगा रखी है। यहाँ पे क्या लगा रखी है, मिरर स्ट्रिप। इसको मैं डार्क कर देता हूँ। ये हमारा यहाँ पे क्या है, मिरर स्ट्रिप है और यहाँ पे एक सोर्स ऑफ लाइट है। तो ये यहाँ पे ऐसे जाएगी और ये यहाँ पे ऐसे रिफ्लेक्ट होगी और बीच में बनेगा हमारा नॉर्मल। अगर मैं यहाँ पे एक पेपर है, इसकी लाइट यहाँ पे आगे तक जा रही है, अगर यहाँ पे कोई पेपर है, अगर मैं इसको यहाँ पे फोल्ड करता हूँ, अगर फोल्ड करता हूँ तो ये जो लाइट है उससे आगे नहीं जाएगी, तो वो एक ही प्लेन में रहेगी। वो क्या रहेगी यहाँ पे, एक ही प्लेन में रहेगी। तो उसी को यहाँ पे लॉज में भी माना गया है। तो इसका यहाँ पे जो पहला लॉज है वो यहाँ पे क्या बोलता है कि यहाँ पे, अ, रिफ्लेक्टेड रे, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ आपको, reflected ray, reflected ray, incident ray, reflected ray हो गया, इंसिडेंट रे हो गया, एंड नॉर्मल, एंड नॉर्मल।
All lie in the same plane, all lie in the same plane. तो ये यहाँ पे देखा होगा जितनी भी यहाँ पे इंसिडेंट रे हो गया, रिफ्लेक्टेड रे हो गया, नॉर्मल हो गया, ये सिर्फ एक ही प्लेन पे लाई करेंगे, क्योंकि दूसरा प्लेन बनाएंगे तो वहाँ पे लाइट नहीं जाएगी। तो इसका मतलब क्या है, यहाँ पे reflected ray, incident ray and normal all lie in the same plane. ये तो हमारे यहाँ पे क्या हो गया, पहला LawsOfReflection हो गया। अब यहाँ पे देखते हैं सेकंड, सेकंड लॉज यहाँ पे क्या कहता है। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि जो एंगल ऑफ इंसिडेंट है और एंगल ऑफ reflection ये हमेशा क्या रहेंगे, इक्वल रहेंगे। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ angle I equal to angle R. इसका मतलब यहाँ पे angle of incidence, angle of incidence, angle of incidence equal to angle of reflection, equal to angle of reflection. इसको यहाँ पे एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लो कि यहाँ पे एंगल ऑफ इंसिडेंट जो यहाँ पे सोर्स ऑफ लाइट से पड़ रही है वो यहाँ पे 35 डिग्री पे पड़ रही है। तो इसका मतलब जो एंगल ऑफ reflection होगा इसका एंगल भी यहाँ पे क्या होगा, 35 डिग्री होगा। अगर ये यहाँ पे 15 डिग्री है तो ये भी यहाँ पे क्या होगा, 15 डिग्री। इसका मतलब यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जितना एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा इतना ही वहाँ पे क्या होगा, हमारा एंगल ऑफ reflection होगा। तो यही हमारे दो LawsOfReflection थे। पहला यहाँ पे क्या था कि रिफ्लेक्टेड रे, इंसिडेंट रे और नॉर्मल, ये सारे क्या होते हैं, एक ही प्लेन पे लाई करते हैं। और सेकंड हमारे यहाँ पे क्या है, एंगल ऑफ इंसिडेंस हमारा एंगल ऑफ reflection के बराबर होता है। होप आपको ये दोनों लॉज समझ में आ गए होंगे। अब हम यहाँ पे देखते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक।